आज हम Enuresis एंड Encopresis के बारे में डिस्कशन करेंगे कि एन्यूरेसिस क्या होता है, Encopresis क्या होता है, इसके क्या कॉजेज़ होते हैं, क्या इसका डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन है, क्या इसका मैनेजमेंट, सबके बारे में डिस्कशन करें। तो फर्स्ट हम देखते हैं एन्यूरेसिस के बारे में कि एन्यूरेसिस क्या होता है। तो इसमें क्या होगा, एन्यूरेसिस मतलब होता है क्या है, इनवॉलेंट्री, क्या होना, इनवॉलेंट्री यूरिन पास आउट करना। मतलब कोई भी बच्चे हैं क्या होते हैं, आफ्टर फाइव ईयर की एज के बाद, कितने पाँच साल की एज के बाद जो बच्चे क्या करते हैं, इनवॉलेंट्री मतलब वो बार बार टॉयलेट करना या कपड़ों पर या बेड पर क्या करना, टॉयलेट करने की जो देखने को मिलता है उसको हम बोलते हैं क्या, एन्यूरेसिस। मतलब उनको उस चीज़ का मालूम ही नहीं पड़ता, वो फील नहीं कर पाते और ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, उनका यूरिन पास आउट हो जाता है। उस कंडीशन में हम बोलते हैं क्या, एन्यूरेसिस की कंडीशन बोलते हैं। मतलब कहीं ना कहीं बच्चों में क्या होगा कि कहीं ना कहीं इमोशनली प्रॉब्लम की वजह से या वो कहीं ना कहीं अपने खेल या इस खेल में बिजी रहते हैं, इसकी वजह से वो क्या उस चीज़ों पर फोकस नहीं कर पाते और उनका बेड पर ही या कहीं स्लीपिंग टाइम पे क्या करते हैं, यूरिन को पास आउट कर देते हैं। उस अवस्था को हम एन्यूरेसिस बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके कॉजेज़ कि इसके क्या कॉजेज़ होते हैं एन्यूरेसिस के। तो जैसे कि फर्स्ट हम देखेंगे तो इसका क्या कॉजेज़ है कि कहीं ना कहीं वो इमोशनली डिस्टर्ब्ड है, कि जो भी बच्चे हैं वो क्या हैं, इमोशनली डिस्टर्ब्ड हैं, उस कंडीशन में क्या होगा, हमें एन्यूरेसिस देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट वन है आपका क्या कि कहीं ना कहीं वो प्लेइंग एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट कर रहा है। क्या कर रहा है, जो भी प्लेइंग एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करने की वजह से बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा गहरी नींद लेते हैं, जिसकी वजह से उनको फील नहीं होता, वो यूरिन पास आउट कर देते हैं। या कहीं ना कहीं क्या है, उनको बहुत ज़्यादा डांटा जा रहा है या वो पीटा जा रहा है, उस कंडीशन में भी क्या ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती है। या कहीं ना कहीं उनके यूरिनरी ब्लैडर में कोई ना कोई इन्फेक्शन है, यूरिनरी ब्लैडर में कोई ना कोई इन्फेक्शन है, जिसकी वजह से भी क्या हो सकता है, उनका कंटिन्यूस या involuntary urine pass out condition देखने को मिल सकती है। या कहीं ना कहीं जो स्पिंक्टर होते हैं, क्या होते हैं यूरिनरी ब्लैडर में स्पिंक्टर होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं, एक वॉलेंट्री होता है, एक इनवॉलेंट्री होता है। तो एक जो वॉलेंट्री होता है वो अंडर हम लोगों के कंट्रोल में होता है, इनवॉलेंट्री और नर्वस सिस्टम ऑटोमेटिक उसको कंट्रोल करता है। मतलब कहीं ना कहीं जो स्पिंक्टर है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है या स्पिंक्टर फेलियर हो जाते हैं, उस कंडीशन में भी क्या होगा, कंटिन्यूस यूरिन पास आउट वाली कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है। या बहुत ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में कोई भी चीज़ का ड्रिंक करना, उस कंडीशन में भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा यूरिनेशन आना, तो इस कंडीशन में क्या है, बच्चे स्लीपिंग टाइम पर इतने कॉन्शियस कंडीशन में नहीं रहते हैं और वो क्या करते हैं, बेड पर ही यूरिनेशन पास या यूरिन पास आउट कर देते हैं। ये कुछ कॉज हैं जिसकी वजह से हमें ये सारी कंडीशन देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अगर इंसिडेंस देखें तो जो मोस्टली क्या है आपको अब फाइव ईयर से अब की जो बच्चे हैं उनमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। और in total population five million जो बच्चे हैं उसमें ये कंडीशन हमें देखने को मिलता है क्या, एन्यूरेसिस मतलब यूरिन पास आउट करने वाली कंडीशन हमें फाइव मिलियन बच्चों में देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके डायग्नोसिस कि हम इसका क्या डायग्नोसिस कर सकते हैं जिसकी हेल्प से हम इसका ट्रीट कर सकते हैं, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो डायग्नोसिस में हम क्या आते हैं कि इसका हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे, then इसका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, नेक्स्ट यू एस जी एक्सरे, यूरिन टेस्ट या कहीं ना कोई कोई इन्फेक्शन है उसको असेस करने के लिए ब्लड टेस्ट वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये सारे एग्जामिनेशन की हेल्प से हम ईजिली क्या कर सकते हैं, पेशेंट की कंडीशन का पता लगा सकते हैं और उसको प्रॉपर वे में ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका मैनेजमेंट कि हम पेशेंट को क्या क्या मैनेजमेंट या क्या क्या ट्रीटमेंट देते हैं इसमें। तो हम कहीं ना कहीं क्या करेंगे उसको कि जो भी है उसको ये वाली कंडीशन देंगे तो हम उसको कुछ एंटी जो एंटी एंग्जाइटी ड्रग देंगे जिससे कि अंदर का जो इमोशनली डिस्टर्बेंस है वो कहीं ना कहीं क्या कर सकते हैं उसको ट्रीट कर सकती हैं। और जो उसकी प्लेइंग एक्टिविटी है उसको कम करना है जिससे कि वो रेस्ट के समय ज़्यादा अलर्ट रहे, उसको एक टॉयलेट ट्रेनिंग प्रोवाइड करना है, क्या करना है प्रॉपर टॉयलेट ट्रेनिंग प्रोवाइड करना। अगर कोई भी इन्फेक्शन है तो क्या देना है, एंटीबायोटिक्स देना जिससे कि हम इन्फेक्शन को ट्रीट करें। अगर जब भी होगा वहाँ पे कोई ना कोई पेन भी हो सकता है तो हम उसको पेन किलर भी देंगे। नेक्स्ट अगर उसकी वजह से कहीं इन्फेक्शन हो सकता है, फीवर वगैरह आता है तो उसको हम एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। और यूरिन पास आउट ज़्यादा कर रहा है तो उस कंडीशन में बॉडी के अंदर फ्लूइड की कमी आएगी या इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी आएगी तो हम उसके डाइटरी पैटर्न को अच्छा कर सकते हैं जिससे कि उसके अंदर की जो फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट की जो कमी है उसको हम क्या कर सकते हैं कम्प्लीटली फुलफिलमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ हम क्या देंगे बच्चों को टॉयलेट ट्रेनिंग प्रोवाइड करना जिससे कि वो उनको जब भी टॉयलेट आ जाए तो वो कहीं ना कहीं किसी को इन्फॉर्म करें या खुद से वो टॉयलेट को टॉयलेट में टॉयलेट करके आए, मतलब इस तरह कुछ ट्रेनिंग प्रोवाइड करना जिससे कि वो कभी बेड पर टॉयलेट ना करें या यूरिन पास आउट ना करें। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं उसको ट्रीट कर सकते हैं या उनको एक इमोशनली या साइकोलॉजिकली सपोर्ट देना है जिससे कि उनके अंदर होने वाले स्ट्रेस डिप्रेशन को हम क्या कर सकते हैं कम कर सकते हैं। तो ये कुछ कंडीशन है जिसकी हेल्प से हम क्या करते हैं पेशेंट को ईजिली ट्रीट कर सकते हैं। तो ये हमने आज देखा था कि इसमें एनुरेसिस में, जिसमें हमने इसका डेफिनेशन देखा, कॉजेज देखे, नेक्स्ट डायग्नोसिस देखा, नेक्स्ट मैनेजमेंट। नेक्स्ट हम देखेंगे एक क्या एनक्यूपरेसिस। नेक्स्ट कंडीशन देखेंगे हम एनक्यूपरेसिस। तो ये ये हमने देखा एनुरेसिस में क्या होता है, इनवॉलेंट्री यूरिन पास आउट करते हैं। यहाँ पे क्या होगा इनवॉलेंट्री फीसिस, इसमें क्या होगा या स्टूल पास आउट करना, मतलब ये उनको फील नहीं होगा या कंट्रोल नहीं और वो ऑटोमेटिकली क्या करते हैं स्टूल पास आउट कर देते हैं। ऐसे कुछ बच्चे जो क्या करते हैं कंटिन्यू स्टूल पास आउट करते रहते हैं, उनके कंट्रोल में नहीं है, उनको फील नहीं होता या उनको वो समझ में नहीं आता हो या बेड पे वो क्या करते हैं फीसेस को पास आउट कर देते हैं। उस कंडीशन को हम बोलते हैं क्या एनकोपरेसिस बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके क्या कॉजेज़ हो सकते हैं। तो कॉजेज़ क्या होंगे, या कहीं ना कहीं आपका जी आई ट्रैक में कोई ना कोई इन्फेक्शन है उसकी वजह से हो सकता है, या जो भी पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट प्रॉपरली नहीं हो रहा उस कंडीशन में जो स्पिंक्टर है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहे हैं, इसकी वजह से जो स्पिंक्टर होते हैं जो वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे हैं, या कहीं ना कहीं ये जो मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है, कोई ना कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसकी वजह से क्या हो रहा है बहुत ज़्यादा स्टूल पास आउट कर रहे हैं, या डायरिया वाली कंडीशन की वजह से भी हमें ये सारी कंडीशन देखने को मिल सकती है। ये कुछ कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से हमें ये कंडीशन देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका डायग्नोसिस। तो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन में हम इसके लिए क्या क्या करेंगे, तो फर्स्टली क्या है हिस्ट्री कलेक्शन करना, फुली पेशेंट का क्या करेंगे हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे। Then हम उसका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। फिजिकल एग्जामिनेशन की हेल्प से ईजिली हम पता कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। नेक्स्ट हम नीड होने पर एक्सरे कर सकते हैं, नीड होने पर हम यू एस जी भी करा सकते हैं, स्टूल टेस्ट भी करा सकते हैं, नीड होने पर ब्लड टेस्ट भी कर सकते हैं। इन सब टेस्ट की हेल्प से ईजिली हम पेशेंट की कंडीशन को असिस्ट कर सकते हैं और उसको प्रॉपर वे में ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये कुछ डायग्नोस्टिक वैल्यूज हैं जिसकी हेल्प से हम पेशेंट की कंडीशन के बारे में ईजिली पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं मैनेजमेंट कि एनक्यूपरेसिस का हम क्या क्या मैनेजमेंट करेंगे। तो जो भी है अगर बच्चों में इस तरह की कंडीशन देख कोई ना कोई इन्फेक्शन है तो उसको एंटीबायोटिक्स देंगे, then pain killer देंगे, एंड then उसको क्या है कि कोई ना कोई उसको प्रॉपर डाइटरी पैटर्न को अच्छा करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं हो रहा है उसका कोई ना कोई मेटाबॉलिक रेट प्रॉब्लम है या मेटाबॉलिक में कोई ना कोई डिस्टर्बेंस है जिसकी वजह से क्या हो रहा है उसको ये कंडीशन दे, तो उसकी जो मेटाबॉलिक रेट है उसको नॉर्मल करना है, तो उसको जो कुछ डाइटरी पैटर्न बनाना है जिससे कि ईजिली वो अच्छे से डाइजेस्ट कर सके और उसमें ये कंडीशन देखने को ना मिले। डायरिया को ट्रीट करने के लिए उसे इस तरह के जो ओ आर एस वगैरह कंटिन्यू देना जिससे कि हम डायरिया की कंडीशन को ईजिली ट्रीट कर सकें और बॉडी के अंदर फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस को मेंटेन कर सकें। साथ ही साथ हम उन्हें साइकोलॉजिकल सपोर्ट देंगे जिससे कि जो भी इमोशनली स्ट्रेसफुल जो भी टेंशन जो भी लाइफ है वो क्या कर सके उसको कम कर सके और उनको एक फुल फ्री क्या टेंशन फ्री बना सके जिससे कि वो इस तरह कोई भी थिंकिंग ना और वो उस तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट हम उसे एक ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकते हैं जिससे कि वो अपने खुद से ही क्या करेंगे अपना फीसेस या स्टूल को ईजिली पास आउट कर सकें या वो किसी को इन्फॉर्म करें जिससे कि हम इस कंडीशन से प्रिवेंट कर सकते हैं। Then हम फैमिली मेम्बर को भी, एक नर्स क्या करे फैमिली मेम्बर को भी अच्छे से एडवाइस कर सकती है जो बच्चे को अच्छे से केयर करें, अंडर ऑब्जर्वेशन रखें। अगर कोई भी चीज़ है जैसे कि कुछ बच्चे होते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें खाने आते हैं नॉन ईटेबल सब्सटेंस खाते हैं जैसे कि मिट्टी, कंकड़, रीट वगैरह, तो इसकी वजह से भी हमें ये इन्फेक्शन देखने को मिलता है। तो इसलिए हमें उसे ऑब्जर्वेशन रखना है जिससे कि हम वो नॉन ईटेबल सब्सटेंस ईट ना करते। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं एनक्यूपरेसिस की कंडीशन को ईजिली प्रिवेंट या ट्रीट कर सकते हैं। तो आज हम लोगों ने एन्यूरेसिस एंड एनक्यूपरेसिस के बारे में डिस्कशन किया। तो एन्यूरेसिस मतलब इनवॉलेंट्री यूरिन का पास आउट करना, एनक्यूपरेसिस मतलब क्या होता है इनवॉलेंट्री फीसेस का पास आउट करना। मतलब एक में यूरिन पास आउट करता है, एक कंडीशन में क्या होगा आपका जो स्टूल है उसको इनवॉलेंट्री पास आउट करते हैं। इन दोनों के हमने डेफिनेशन देखा, कॉजेज़ के बारे में पढ़ा, डेफ और डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन के बारे में भी पढ़ा, साथ ही साथ हमने मैनेजमेंट के बारे में भी डिस्कशन किया। तो I hope आपको ये दोनों टॉपिक समझ में आएगा। इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो। Thank you.